Shadow boxing.
ये क्या है? क्या हम इसे घर पर कर सकते हैं? क्या ये workout के लिए अच्छा है? इसे कैसे करते हैं? ये थोड़े सवाल है जो मुझे इंस्टाग्राम पर आप लोगों से मिले और इस video में मैं इनके जवाब दूंगा। shadow boxing वो चीज है जो हर boxer करता है। इसके पीछे कुछ वजह है। पहले तो ये warm-up के लिए बढ़िया है। आपको कुछ चुनिंदा muscles warm up करने हो तो ये काफी काम आता है। दूसरा ये है कि fighters को अपने opponent imagine करने में मदद करता है। तीसरा ये है कि आपकी बुरी आदतें हटाने में मदद करता है। अगर आपकी बुरी आदतें हो जैसे अपने हाथ नीचे लाना, उसके लिए ये बढ़िया है। चौथा है कि ये workout के लिए बहुत अच्छा है। चलिए शुरू करते हैं। जब आप shadow boxing करते हो अच्छे फॉर्म में होने का ध्यान हमेशा रखना पड़ेगा। हाथ ऊपर, ठीक से boxing stance लेके खड़े हो और जब आप पंचेस थ्रो करें आपको असलियत सोच के करना होगा, जैसे आपके सामने कोई खड़ा हो, कुछ इस तरह।
You want to throw it there.
Shadow boxing में फॉर्म और तकनीक सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको हमेशा ही अपने फॉर्म को बढ़िया करने पर काम करना होगा और अच्छी आदतें लगानी होगी। अगर आपने पहले कभी shadow boxing नहीं किया हो, काफी अजीब लगेगा शुरुआत में हवा को मारने में, पर आपको यही करना होगा और जैसे आप करते जाओगे ये आसान होता जाएगा। आपको आना होगा अपने boxing stance में, अपने हाथ ऊपर लाकर एक बेहतरीन boxing stance में आइए। आप इसे काफी चीजें सुधार सकते हैं, फुटवर्क, स्टैंड पोजीशन, हाथ ऊपर, पंचेस कॉम्बिनेशंस, बचाव। आप shadow boxing के द्वारा सब पर काम कर सकते हो। तो एक दो चीजें चुनिए जिस पर आपको काम करना हो और उस पर ध्यान दीजिए। यह एक एग्जांपल लेता हूं, मुझे अच्छे फुटवर्क पर काम करना हो और डिफेंस पर, तो मेरे हाथ ऐसे ऊपर।
I'm moving, moving, and I'm defending, moving, defending. Move backwards and forwards, working on defense.
और एक हो सकता है आप पंचेस और डिफेंस पर काम कर रहे हो, तो मैं पंचेस थ्रो करूंगा और हर पंच या कॉम्बो के बाद अपना बचाव करूंगा। अब मैं आपको दिखाऊंगा फेंट करके फिर अटैक करना। तो मैं फेंट करूंगा फिर अटैक करूंगा। Boxing में आप फेंट करते हो ताकि अपना opponent या तो बचाव करने चले जाए या आपको पंच मारना हो, और जब वो डर जाए फिर आप मारने जाते हो।
Feinting, feint, moving, moving, feint, then attack. Feint, then attack.
आप करेंगे एक थ्री पंच कॉम्बो, फिर फुटवर्क। मैं हर बार एक अलग कॉम्बो करूंगा। तो जब आप ये करते हो आपके दिमाग के लिए काफी अच्छा है क्योंकि आपको हर बार सोचना पड़ेगा। तो हर बार एक अलग कॉम्बो थ्री पंचेस का। अब इसके साथ ही दो पंचेस, चार पंचेस, पांच पंचेस, छह पंचेस के कॉम्बो कर सकते हो। अब मैं आपको दिखाऊंगा इसको इंटेंस कैसे करते हैं। इससे आपकी धड़कन तेज हो जाएगी और workout भी एकदम बढ़िया होगा। इसमें आपको पंचेस और मूवमेंट जितना तेज हो सके उतना तेज करना है, हमेशा रिलैक्स रहते हुए।
इसे बस दो मिनट करके देखिए और ये आपके धड़कन को बहुत तेज कर देगा। ये बहुत बढ़िया workout है। किसी भी चीज की तरह धीरे से शुरू कीजिए, पकड़ जमाइए, फिर आप उसको धीरे धीरे बढ़ा सकते हो। प्रैक्टिस ही परफेक्ट बनाएगा आपको। अगर आपको ये video पसंद आया हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जहां मैं बॉक्सिंग सिखाता हूं, फाइट्स के बारे में बताता हूं, सब कुछ बॉक्सिंग। तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप इन सब का मजा उठा सके। देखने के लिए शुक्रिया।